नमस्कार किसान भाइयों, राजपूत फार्मिंग चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, ये जो वीडियो है, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको खरपतवार नाशक दवा का रिजल्ट दिखाएंगे। पिछली बार हमने इसी प्लॉट की हमने आ, स्प्रे करते हुए वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने ये बताया था कि हम इसमें एक अलग तरीके से फार्मूला कम कीमत का लगा के देखेंगे और हमारी फसल में उसका क्या साइड इफ़ेक्ट रहेगा और घास जो खरपतवार है वो कैसे ख़त्म होगी, उसके बारे में हमने आपको बताया था। और आज जो है फिर से मैं उसके रिज़ल्ट की वीडियो लेके आया हूँ। तो यहाँ पे हमें केवल केवल रिज़ल्ट दिखाना है कि हमने जो दवा का स्प्रे किया है वह उसका रिज़ल्ट क्या रहा है अभी तक। तो आप स्क्रीन पैनल पे साइड पे देख लीजिए कि जो हमने दवा स्प्रे कराई थी वो कुछ इस प्रकार से कराई थी पूरे खेत में। आप ध्यान से देखेंगे तो इस तरीके से ये पूरा प्लॉट था और आप ध्यान से देखेंगे तो बीच में आपको यहाँ पे जो दिख रहा है किसान भाइयों पीला पीला सा, तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा खरपतवार थी और बहुत ज़्यादा भदा के रूप में थी। और यहाँ पे चौड़ी पत्ती, महीन पत्ती, भदा, ये सारी घासें थीं। खरपतवार जितनी भी थी वो लगभग जल गई है और हमारी जो फसल है वही बची है। किसान भाइयों, खरपतवार नाशक दवा का अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपके फसल पे जो पौधा ग्रोथ करता है, बढ़ा जो लंबा होता है पौधा, लंबाई ज़रूर रोकती है, चाहे वो किसी भी प्रकार की खरपतवार हो। हालांकि यहाँ पे हमारे पौधे को आप ध्यान से देखेंगे तो बिल्कुल स्वस्थ है, कोई पीलापन नहीं है पौधे के ऊपर, बिल्कुल परफेक्ट है। और धान की जो हमारी फसल है उस पर कल्लों की जो संख्या है वो भी काफ़ी तेज़ी से विकसित हो रही है, एक अलग रूप धारण कर रही है किसान भाइयों। तो मेरे जो बताने का मकसद है, आप लोगों तक मेरी जो जानकारी है वो पहुंचाने का ये मतलब है कि अगर आप खरपतवार नाशक दवा लगाते हैं तो आपके पौधे पे किसी भी तरीके का साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी उसकी जो लंबाई है पौधे की वो ज़रूर रुक जाती है, कम से कम एक हफ्ते तक झीटा खा जाता है। बाकी किसी भी प्रकार का इस पर जैसे पीलापन हो रहा है या पत्ती लिफलेट का कोई अटैक हो रहा है, किसी तरीके की और बीमारी खरपतवार नाशक दवा के चलते होती है, वो कुछ भी आपको इस खेत में नहीं दिखेगा, जैसा कि वीडियो में हम आपको दिखा पा रहे हैं। अब हम आपको स्क्रीन पैनल पे जो हमने दवा आ, लगाई थी उसका आप साइड में देख लीजिए। जो दवा फार्मूला था वो मैंने आ, आपको साइड से दिखा रहे हैं किसान भाइयों। और घास जो खरपतवार है उसको ध्यान से देखेंगे तो कुछ इस प्रकार की हो गई, आपको जहाँ तहाँ देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो आवारा पशु हैं उन्होंने पूरा खेत ये लगभग खा लिया था। तो यहाँ पे कल्लों की संख्या भी अच्छी नहीं हो पाई क्योंकि ये खेत ऊंचे पे था, पानी भरते हैं नीचे निकल जाता है, तो कुछ पानी की कमी से और जो आवारा पशुओं ने उसे ध्यान से आप देखिए खा लिया था। इस तरीके से आप ध्यान से देख लीजिए, पूरा आ, हर हर पौधे को खाया गया है यहाँ पे। और खरपतवार बिल्कुल पीली पीली सी हो गई, जल गई, बिल्कुल ऐसी हो गई एकदम भूसा ख़त्म एक तरीके से। तो ये वीडियो बनाने का मेरा ये मोटिव है कि अगर आप अपनी धान की फसल में खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करते हैं तो ये फार्मूला भी काफ़ी अच्छा रहेगा और इतना महंगा भी नहीं, छः सौ रुपये के एवं में ये कंप्लीट दवा मिल जाती है। तीन तीन प्रकार की हर्बिसाइड है और आप अच्छे से उसको स्प्रे कर दीजिए, बस रिज़ल्ट आपको सौ प्रतिशत अच्छा ही मिलेगा क्योंकि इसमें जो रिज़ल्ट आया हुआ है वीडियो के माध्यम से मैं दिखा रहा हूँ, ये परफेक्ट रिज़ल्ट है। और पौधे की मैं फिर बता रहा हूँ, ग्रोथ जो लंबाई है उस पर थोड़ा फ़र्क पड़ता है, बाकी चीज़ों पे जैसे पीला हो जाए, पत्ती पीली पड़ गई या पौधा हमारा जल गया, ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट इस दवा से नहीं है, एकदम परफेक्ट है। तो I hope मेरी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर मेरी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगली वीडियो में मैं फिर मिलूँगा। जय हिंद, नमस्कार।